तो देखो एक आसान सा सवाल है बच्चों, इसको कहता है a body move in a lower circular orbit of a planet of mass m radius r. ये जो प्लेनेट है इस प्लेनेट का मास m है, प्लेनेट का radius r है, और एक बॉडी सेटेलाइट जो है इसके अराउंड चक्कर लगा रहा और ये नियर बाई ऑर्बिट में है तो ये भी आ रही है, ठीक है। If the radius of the orbit taken to be r itself, मतलब ये जो ऑर्बिट होता है वो सेंटर से सेटेलाइट का डिस्टेंस आर है, then the ratio of speed of body in its orbit, मतलब orbital speed to its escape speed में उस प्लेनेट पे क्या रिलेशन होगा, मतलब इसकी वैल्यू क्या होगी। तो अब देखो ऑर्बिटल स्पीड किसी भी प्लेनेट की होती है, आ, किसी भी सेटेलाइट की, जो कि प्लेनेट पे डिपेंड नहीं करती है, वो g mass of the mass of the planet और radius of the planet r, ये वाला आर प्लस एस एच होता है ऑर्बिटल स्पीड, लेकिन यहाँ एच जो है वो ज़ीरो है क्योंकि नियर बाई है, तो orbital speed is equal to G M over R आ जाएगा। ये ऑर्बिटल इसकी स्पीड होती है। इसके वेलोसिटी किसी भी प्लेनेट की जो होती है वो G M over R two times under root ये होती है। तो यहाँ से तुम देखोगे तो ये बेसिकली यहाँ से तुम देखोगे तो स्कीप आर ऑर्बिटल में रूट टू को इधर कुपचे में ले लो तो G M over R under root, तो यहाँ से रूट टू ओवर और यहाँ से ऑर्बिटल स्पीड ये बन जाएगा और ये स्कीप, तो ऑर्बिटल और स्केप की जो रेशियो आ जाएगी वो one by root two. I hope कि ये सबको याद होगा, तो बहुत सारे बच्चों को तो याद ही रहता है। तो वन बाई रूट टू मतलब ये है हमारा ए ऑप्शन सही है। Thanks for watching this video.